Hello Friends, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप अपने वीडियो में सस्क्राइब बटन कैसे लगा सकते हैं इस तरीके का सस्क्राइब बटन हो, चाहे फिर ऐसा हो, चाहे फिर इस तरीके से अपने नाम वाला सस्क्राइब बटन आप बनाना चाहते हैं चैनल का नाम हो आप का नाम हो तो इस तरीके की subscribe button आप कैसे बना सकते हैं और कैसे लगा सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ एक ही बार आपको बनाना है बार-बार बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है और जब वीडियो बना रहे हैं तब सस्क्राइब बटन को एड कर सकते हैं चलिए फटा-फट से वीडियो को शुरू करते हैं पर उससे पहले Hello Friends मैं सुप्रिया सिंग आप सभी का स्वागत करती हू A to Z content में और आप लोगों से चोटी सी रिक्वेस्ट है अगर ये वीडियो आपको पूरी देखने के बाद अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को एक लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर करियेगा ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और मैं इस तरीके की बहुत सी वी अबगा शच्छी और बिल मोटिक कडेये तो यहाँ पर आपको सिर्च करणा है सिस्कुरिव ऑँमय की बें हुँ एस्सक्राइब। के उपर क्लिक करेंगे और फिर इसे नीचे या फिर ऊपर या फिर कॉर्नर में कहीं पे भी आपको लगाना है आप इस तरीके से लगा सकते हैं सस्क्राइब बटन ठीके इसमें कोई animation डालना चाहते हैं जैसे कि यह थोड़ा सा blink करें या फिर कुछ animation तो subscribe के उपर click करेंगे motion दिखाई दे रहा है motion के उपर हम कर लेंगे click उसके बाद scale तो थोड़ा सा scale होकर के आयेगा और out animation क्या करेंगे हम slide down कर लेंगे और loop animation भी मैं यहाँ पे choose करूंगी जो कि मैं करूंगी blink ठीक है इस तरीके से blink इसे time जो है ठोड़ा सा अलग कर देते हैं change कर देते हैं ताकि दीरे दीरे यह blink हो इस तरीके से या फिर कभी कभी मैं shake वाला भी इस्तमाल करती हूँ यह देखिए इस तरीके बटन खुद से बनाना चाहते हैं मतलब किसी editing app का नहीं यूज करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे हम pics art में सबसे पहले कर लेते हैं क्लिक ब्लैंक के उपर हम कर लेंगे क्लिक अब उसके बार थोड़ा सा नीचे यहाँ पे है sticker sticker के उपर कर लेते हैं क्लिक और यहाँ पे हम type करेंगे subscribe और search के उपर कर लेंगे क्लिक अब देखिए अब आप चाहें अगर आप कुछ unique चाहते हैं अलग चाहते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारे subscribe बटन मिल जाते हैं आप यहाँ से भी save करके अपनी gallery में रख सकते हैं और जब ही भी आपको जरूरत हो वीडियो एडिट कर रहे हैं तो आप इन subscribe बटन का यूज कर सकते हैं अपनी videos में लेकिन अगर आप अपनी तरफ से कुछ अलग बनाना चाहते हैं यहाँ पर देखिए आप बना भी सकते हैं यहाँ पर यह वाला जो subscribe बटन है इसके उपर मैं click करती हूँ इसमें आप अपनी channel का नाम वगेरे लिख करके आप इसे subscribe बटन बना सकते हैं टेक्स्ट के उपर मैंने click कर दिया है अब मैं लिख दूंगी A to Z content अपने channel का नाम लिख रही हूँ है अभी आपको दिखाई नहीं दे रहा है थोड़ा सा color change करूँगे फिर दिखाई देगा लिखने के बाद tick mark है उसके पर click करेंगे और यहाँ से मैं इसका color change कर देती हूँ white color या फिर कोई भी color आप choose करना चाहते हैं तो कर सकते हैं पर मुझे ऐसा लगता है कि white color ही जादा अच्छे से match होगा तो मैं white color यहाँ पर use कर रही हूँ यहाँ से font भी अगर change करना है आपको तो आप कर सकते हैं अब यहाँ पर मैं अपना नाम भी लिख दूँगी तो यहाँ पर मैंने वापस से text के उपर click किया एट सुप्रिया सिंग लिखूंगी मैं टिक माक किया और इसे थोड़ा सा छोटा करके इसे भी हम यहीं पर set कर लेंगे तो यह देखिए इस तरीके से आपने अपना नाम लिखा अपने channel का नाम लिखा इस तरीके से आप अपना subscribe बटन खुद बना सकते हैं और यहाँ पर मैं search करूँगी यह देखिए यह जो बना हुआ है hand बना है, finger बना है इसके उपर मैं click करूँगी और यह देखिए इस तरीके से यहाँ पर show हो रहा है अब यहाँ पर इसे मैं save कर दूँगी और यह बीच बीच में हम इस subscribe बटन का use करेंगे अपनी videos को जब हम बनाएंगे तो मैं सबसे पहले apply कर लेती हूँ next कर लेती हूँ और इसे अपनी gallery में save कर लेती हूँ यहाँ पर यह save हो चुका है अब मैं बताती हूँ कि आप अपनी videos में इसे use कैसे करेंगे जैसे कि मैं VN का use करती हूँ अपने videos को edit करने के लिए तो VN मैंने यहाँ पर select कर लिया है और कोई भी एक video मैं यहाँ से अपनी select कर लेती हूँ जैसे कि यह देखिए यह video है मेरी image है image के उपर मैं करती हूँ click stocks है stocks के उपर हम कर लेंगे click और उसके बाद photos के उपर मैं कर लेती हूँ click अब यह रेखिए subscribe button हमने just अभी यही वाला बनाया है इसे हम कर लेते हैं select और इसे रेखिए थोड़ा सा उपर या फिर नीचे इस तरीके से थोड़ा सा नीचे या फिर साइड में जहां पर भी आपको यह subscribe बटन लगाना है आप लगा सकते हैं अब कोई animation डालना चाहते हैं तो लगाने के बाद आप डाल भी सकते हैं उसके उपर हमने click किया उसके आप motion के उपर हमने click किया उसके बाद इसको मैं थोड़ा सा लुक कर देती हूँ तो इस तरीके से shake होता हुआ या फिर blink आप रखना चाहते हैं तो blink वाला heartbeat इस तरीके से आप कोई भी choose कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे तो चलिए मैं shake वाला ही choose कर रही हूँ और इस तरीके से हो जाने के बाद save कर देंगे आप इस तरीके से subscribe बटन लगा सकते हैं अपनी वीडियोस में इस तरीके का subscribe बटन सीखना चाहते हैं जिसमें की आपकी profile picture भी हो और आप देख सकते हैं कि ये वाला subscribe बटन किस तरीके से दिखाई दे रहा है ये वीडियो आपके लिए अच्छी और helpful रही है अगर ये वीडियो आपको अच्छी और helpful लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe जरूर करियेगा ताकि मुझे भी motivation मिले और मैं इस तरीके की धेरो वीडियो बना सकूँ चलिए मिलती हो फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई